उत्तर प्रदेश के कैराना में गुरुवार रात एक गाड़ी में ईवीएम मशीन मिलने के बाद जमकर हंगामा हुआ। मौके पर सपा प्रत्याशी नाहिद हसन की बहन इकरा भी पहुंची और आपत्ति जाहिर की। दावा किया जा रहा है कि जिस गाड़ी में ईवीएम मशीन मिली उसमें कोई नंबर प्लेट भी नहीं लगी थी। इसका वीडियो भी वायरल हो रहा है। अब डीएम शामली ने बताया कि वह रिजर्व ईवीएम थी। उन्होंने यह भी कहा कि गाड़ी बिना नंबर प्लेट की नहीं थी। इस पूरे मामले में लापरवाही बरतने को लेकर जोनल मजिस्ट्रेट के खिलाफ कार्यवाही की सिफारिश की गई है। डीएम ने आगे कहा कि रिजर्व मशीन गाड़ी के अंदर दिख रही थी, जिसको कुछ लोगों ने देखा और वहां मीडिया आ गई। तुरंत इसका संज्ञान लेकर एसडीएम और पुलिस क्षेत्राधिकारी को मौके पर भेजा गया। जोनल मजिस्ट्रेट की गाड़ी नंबर प्लेट के बिना नहीं थी और गाड़ी पर नंबर और जोनल मजिस्ट्रेट की डिटेल भी चस्पा थी। वहां एक उम्मीदवार की एजेंट भी थी और उनके समर्थक भी आ गए थे। उनको सारी मशीन दिखाई गई और समझाया गया कि यह रिजर्व मशीन है, जिससे वे संतुष्ट हुए और पूरे प्रोटोकॉल से वह मशीन जमा कराई गई। वेयर हाउस में उपस्थित उम्मीदवार की एजेंट, उनके समर्थक व मीडिया ग्रुप के लोग संतुष्ट नजर आए। किसी भी प्रकार की कोई समस्या और आपत्ति नहीं की गई। फिर जोनल मजिस्ट्रेट के खिलाफ एक कारण बताओ नोटिस दस फरवरी की रात को जारी किया गया था और उनके खिलाफ कार्यवाही के लिए निर्वाचन आयोग से शुक्रवार को संस्तुति की गई है।
इसमें कुछ टैम्परिंग नहीं होती है।
रिजर्व देखिए, रिजर्व की मशीन है।
वो वो तो स्टिकर है जो कि हटा हुआ भी है।
इसको हटाओ, इसको भी हटाओ, इसको हटाओ।
इसकी भी तो अगर रिजर्व्ड है, रिजर्व की भी तो एक प्रोटोकॉल होती है, उसकी ट्रांसपोर्टेशन की एक प्रोटोकॉल होती है,
ट्रांसपोर्टेशन इसमें जी पी एस है। कहाँ गए तुम्हारे वो, तुम्हारे साथ कौन है?
ट्रांसपोर्टेशन की भी तो एक प्रोटोकॉल होती है।
रखो इसको अंदर।
ये कोई तरीका नहीं है। नहीं, इसकी पूरे टाइम आप मुझे क्या एतबार दिलाया आपने?
आपको चलिए पूरा मैं चेकअप करा दूंगा।
आप पूरा चेकअप ओपन करके कराइए।
हाँ पूरा मैं यहाँ पे थोड़े करा पाऊंगा, आप चलिए मेरे साथ।
हाँ हाँ, हम साथ चलेंगे।